नमस्कार, स्वागत है आपका टारगेट फॉर IQ चैनल पर। मेरा नाम है एडवोकेट पायल जैन और आज का जो लेक्चर है वो CPC से रिलेटेड है। CPC जो है वो सारी स्टेट जुडिशरीज़ में पूछ, पूछी जाती है और इसमें वेटेज भी इसकी काफ़ी होती है। और मैं अधिकतर देखा गया है कि बच्चे सब्जेक्ट से थोड़ा सा डरते हैं। इसे डरने की ज़रूरत नहीं है, इसमें बस आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत, थोड़े से कॉन्सेप्ट जो है वो आपको क्लियर करने की ज़रूरत है। आज का जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है और वो बहुत वास्ट भी है और इक्वली इंपॉर्टेंट प्ले करता है कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर को समझने में। तो ये टॉपिक है आपका RES JUDICATA। RES JUDICATA बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्री मेंस में आप मोस्टली क्वेश्चन इसके से रिलेटेड पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। RES JUDICATA जो है वो एक लैटिन टर्म है जिसका मतलब होता है a matter adjudged, a matter that has been already decided, it means a thing decided. इसके बारे में CPC 1908 में आपके सेक्शन 11 जो है वो इसकी बात करता है। Res judicata applies in a case where there has been a final judgment and it is no longer subject to appeal. Final judgment आ गया, अपील की इसमें अब कोई गुंजाइश नहीं है, तो वहाँ पे अब RES JUDICATA आपका अप्लाई होगा। तो RES JUDICATA जो है वो आपका कंटिन्यूड लिटिगेशन पर भी लग सकता है of a case on the same issues between the same parties, क्योंकि बिटवीन द सेम पार्टीज में सेम इश्यूज पर आप दोबारा से केस नहीं कर सकते। इस डॉक्ट्रीन में दो कॉन्सेप्ट्स हैं आपके, एक तो क्लेम प्रिक्लूजन और दूसरा issue preclusion. Claim, claim preclusion क्या होता है? क्लेम प्रिक्लूजन वो होता है जहाँ पर अब आप दोबारा एक सूट जिसमें आपका लीगल कॉज ऑफ एक्शन वही सेम जो कि ऑलरेडी डिसाइड हो चुका है वो आप दोबारा नहीं ला सकते, उसको एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। ऐसे ही जो इशू है जो सेम पार्टीज़ के बीच में ऑलरेडी डिसाइड कर दिया गया है तो दोबारा री लिटिगेशन आप नहीं लेके आ सकते। कोर्ट इसके लिए आपको बार करता है कि जो अर्लियर क्लेम है और जो अर्लियर इशू है that that has already been decided वो आप दोबारा नहीं लेकर आ सकते। This does not include the process of appeal as an appeal is considered the appropriate way to challenge a judgment. Appeal के जो प्रोविजंस हैं उसमें मतलब जो अपील होता है, ये नहीं है कि एक केस में ट्रायल कोर्ट में जजमेंट आ गया तो अब आप फर्दर अपील करेंगे तो RES JUDICATA लग जाएगा, नहीं, वो नहीं है। इसका मतलब ये है कि once the appeal is exhausted और barred by limitation the res judicata will apply to the decision, therefore its application is only on the final decision post appeal. Appeal से हो गया कि भाई बार्ड बाय लिमिटेशन हो गया या अपील में भी फाइनली डिसाइड हो गया, तो उसके बाद जाके आपका जो RES JUDICATA है वो अप्लाई होता है। RES JUDICATA को और अच्छे से समझने से पहले आप इन तीन डॉक्ट्रिन को समझ लें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आपको मेंस में लिख कर आना है। आप अगर इसी तरीके से आंसर लिख के आएंगे तो आपको यकीन मानिए बहुत अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। तो पहली डॉक्ट्रिन है नेमो डेब, डेबिट लिस विक्सारी प्रो इदम कॉजा। इसका मतलब no man should be vexed twice for the same cause. एक इंसान को सेम कॉज के लिए दोबारा परेशान नहीं किया जाएगा। इसके ऐसे जो सेक्शन है वो आपको सी आर पी सी में 300 में भी मिल जाएगा और हमारा जो आर्टिकल 22 है वो भी इसकी बात करता है। नेक्स्ट है आपका इंटरेस्ट रिपब्लिके ut sit finis litium. इसका मतलब है it is in the interest of the state that there should be an end to litigation. अगर आप फर्दर एक जगह से ख़त्म हुआ फिर दूसरी जगह कर दिया, फिर उसी कॉज पर सेम कॉज एक्शन पे सेम पार्टीज आगे आगे फर्दर फर्दर कर, करते चले जाएँगे अगर केस, तो there should be no end to the to any suit to the litigation. तो it is in the interest of the public कि भाई जो एक सूट है, एक केस है, वो एंड होना ही चाहिए। और लास्ट है आपका इसमें जो डॉक्ट्रीन है वो है RES JUDICATA प्रो वर्तितेत ऑक्यूपितर। इसका मतलब है a judicial decision should be accepted as correct. आप ये नहीं है कि आप इससे अगर आप किसी ट्रायल कोर्ट के डिसीजन से नहीं हुए तो आप किसी दूसरे ट्रायल कोर्ट में जाकर केस कर देंगे, नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि एक जुडिशियल डिसीजन को आपको मानना पड़ेगा कि ये ये करेक्ट है। तो RES JUDICATA के फ़ायदे क्या-क्या हैं? एक तो it aims to prevent injustice to the parties of a case that has been supposedly concluded by providing closure to a judgment and precluding any further claims. जी उन पार्टीज़ के साथ ये इनजस्टिस को प्रिवेंट करता है जो बार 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 अगर केस अगर बंद ना हो तो क्या होगा, वो एक तरीके से उनके साथ इनजस्टिस होगा, उनके साथ टॉर्चर होगा, ठीक है। तो एक तरीके से जो बे, बेकार के जो क्लेम्स हैं, कभी कहीं कर दिया, कभी कहीं किसी के कोर्ट में अगर जाकर कर देंगे तो क्या हो जाएगा, एक तरीके से इनजस्टिस होगी टू द पार्टीज। तो RES JUDICATA जो है उस चीज़ पर बार लगाता है। दूसरा, unnecessary waste of court resources. तीसरा, multiplying of judgments and further claims would lead to several varied varied judgments on the same matter which would lead to confusion. Multiplicity of uh, judgment से क्या होगा, कंफ्यूजन क्रिएट होगी। जो मल्टीप्लिसिटी ऑफ सूट्स है उसको तो ये प्रिवेंट करता ही करता है, मल्टीप्लिसिटी ऑफ जजमेंट्स भी अगर आ जाएँगी तो कौन सी जजमेंट को माना जाएगा, तो it will lead to confusion. तो इसलिए RES JUDICATA जो है ये चीज़ें प्रिवेंट करता है। अब इसे, इसकी जो डेफिनेशन, इसको जो सेक्शन 11 में जो गिवन है उसको एक फ्लो चार्ट से समझने की कोशिश करते हैं कि एक पर्टिकुलर सूट है जो आपने कोर्ट में इंस्टीट्यूट किया है, तो नो कोर्ट, कोर्ट उसको ट्राई ही नहीं करेगी उस सूट को, which even the court has has competency. Court के पास एक, अगर किसी कॉम्पिटेंट कोर्ट ने उस सूट को, उस मैटर को, जो उस सूट में जो मैटर है उसको ऑलरेडी डिसाइड कर लिया है, when the court has conclusively determined द जो आपके उसमें राइट्स हैं, उसको सब्जेक्ट मैटर है, उसको कोर्ट ने अगर डिसाइड कर लिया है किसके बीच में सेम पार्टीज हैं on the same cause of action, तो वो आपको परमिट नहीं करेगा, कोर्ट आपको परमिट नहीं करेगा for the subsequent suit. Subsequent suit के लिए कोर्ट आपको परमिट नहीं करेगा because it is barred by the principle of res judicata. समझ में आई बात? तो कॉम्पिटेंट कोर्ट था, अगर कॉम्पिटेंट कोर्ट नहीं था, आपको बाद में पता चलता है कि भाई पेक्यूनरी जुरिस्डिक्शन से बाहर था या सब्जेक्ट मैटर जुरिस्डिक्शन से बाहर था, तो या टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन से बाहर था, तो आप जो है उस वो फर्दर आप केस कर सकते हैं, RES JUDICATA से वो बाहर नहीं होगा। तो, तो, तो जब कॉम्पिटेंट कोर्ट ने कंक्लूसिवली डिटर्मिन कर दी है the rights of the parties, same parties के on the same cause of action, now the parties are not permitted for the subsequent suit because it will be get it will get barred by the principle of res judicata. Further आप ये ध्यान ध्यान रखिए, जो सेक्शन 11 है वो मैंडेटरी प्रोविजन है, डायरेक्टरी नहीं है, मैंडेटरी प्रोविजन है। ये प्री में बहुत बार पूछा जाता है कि ये, अ, मैंडेटरी प्रोविजन है या डायरेक्टरी, आपको इसमें अ, मैंडेटरी क्लिक, अ, अ, टिक कर कराना है। The only exception in which a former suit can be avoided is by taking recourse on uh, section 44 of the Indian Evidence Act 1872 on grounds of fraud or collusion. आपको सेक्शन 44 याद आ रहा होगा इंडियन एविडेंस एक्ट का, उसमें ये लिखा था कि अगर कोई केस फ्रॉड और कॉल्यूजन पे बेस्ड है तो उस पे आपका RES JUDICATA उसको बार नहीं कर सकता, RES JUDICATA उस पर अप्लाई नहीं होगा। तो एक केस आया था Beli Ram and brothers versus Chaudhary Mohammad Afzal, उसमें कोर्ट ने हेल्ड किया था when it was establish, जब ये एक बार एस्टैब्लिश हो गया कि माइनर का जो गार्जियन है उसने एक्ट किया है in conclusion with the defendant, तो वो RES JUDICATA उस पर अप्लाई नहीं होगा और उसके जजमेंट को सेट असाइड कर दिया जाएगा by invoking section 44 of the Indian Evidence Act. और बातें इसमें क्या-क्या ध्यान रखने के लिए हैं, जो उसमें, अ, उसके एक्सप्लेनेशन गिवन है उनको 8 एक्सप्लेनेशन है, आप वो पढ़ते हैं कि उसमें क्या है। पहला, फॉर्मर सूट की जब बात करते हैं तो फॉर्मर सूट का मतलब ये नहीं होता कि जो पहले इंस्टीट्यूट की, अ, किया गया, इसका मतलब ये होता है कि किसको पहले डिसाइड किया गया। Former suit denotes a suit which has been decided prior to the suit in question and not when it was prior to, to this, uh, suit, that is the date of the judgment and not the date of the institution of the suit. ध्यान में रखने की बात है डेट ऑफ जजमेंट, ना कि date of the institution of suit. तो फॉर्मर सूट वो माना जाएगा। कॉम्पिटेंसी ऑफ कोर्ट का मतलब क्या है? Competency of the court to be decided irrespective of the right to appeal from a former suit. The matter referred to in this suit must have been alleged by one party, one party and either accepted और refused by the third party. ये आपका थर्ड पॉइंट है। सेकंड पॉइंट जो है वो आपको ये कहता है कि जो कॉम्पिटेंसी है कोर्ट की वो decide is, is to be decided, इस, उसको डिसाइड की जाएगी, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि, अ, राइट टू अपील आपका फॉर्मर सूट में था या नहीं था। थर्ड पॉइंट आपका ये है कि the matter referred To in this suit, इसमें यही होना चाहिए कि एक ने एक तरीके से क्या लगाया है, एलिज्ड किया है, अपने राइट को सपोज किया है और दूसरे ने या तो उसे एक्सेप्ट किया है या फिर रिफ्यूज़ किया है। Point number four, any matter which might or ought to have been made ground of attack defence in such former suit shall be deemed to have been a matter directly and substantially in issue in such suit. इसको आप कंस्ट्रक्टिव RES JUDICATA कहते हैं। पूछा जाता है कंस्ट्रक्टिव RES JUDICATA का प्रोविजन कहाँ दिया गया है, तो वो आपके सेक्शन 11 में एक्सप्लेनेशन 4 में दिया गया है कि जो, अ, पार्टी को ऑलरेडी, अ, कोई डिफेंस लेना था या उसे अटैक करना था, वो मैटर अगर वो पहले फॉर्मर सूट में उठा सकता था और उसने नहीं उठाया तो उसे सब्सिक्वेंट सूट में नहीं उठाने दिया जाएगा। स-, अ, फिफ्थ पॉइंट आपका, अ, if any relief was claimed in plaint and was not granted expressively, यानी कि वो माना जाएगा कि it has been refused in such former suit. अगर रिलीफ के बारे में कोई एक्सप्रेसली कोर्ट ने नहीं लिखा है तो आप ये माना जाएगा कि वो रिफ्यूज़ कर दिया गया है। इसके बारे में भी, अ, प्री में बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है। सिक्स बात करता है आपकी, अ, प्रा-, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन पे। When person litigate bona fide, जब आप, अ, बोनाफाइड मतलब इन आप ट्रू क्लेम करते हैं in respect of a public और प्राइवेट, अ, राइट के बारे में, in common for themselves and other, all persons interested for the purpose of section 11 will be deemed as claiming under person persons litigating. तो उसको अलग-अलग क्लेम करने की ज़रूरत नहीं है। अ, जो क्लॉज, अ, 7 है इसका वो बात करता है a court of limited jurisdiction where the former suit was instituted and decided upon shall operate as res judicata even if the court of limited jurisdiction is not competent to try the subsequent suit. अ, इसको आप इस, इस तरीके से समझिए कि अगर सपोज कीजिए कि पहले जो है एक कोर्ट पेक्यूनरी जुरिस्डिक्शन उसकी सपोज करो दस हज़ार रुपये तक के सूट्स की थी और आगे जाके, अ, उनकी जो कॉम्पिटेंसी है वो, अ, घट जाती है, सपोज करो वो सिर्फ छः हज़ार तक के केसेस ले सकती है, तो यहाँ पर जो पुराने जो फॉर्मर पार्टीज़ हैं, फॉर्मर, अ, डिसाइडेड सूट है, उसको लेके इस ग्राउंड पे नहीं आ सकती कि, कि ये पार्टी तो अब कॉम्पिटेंट ही नहीं है। नहीं, जब वो उसने वो केस डिसाइड किया था तब वो कॉम्पिटेंट थी, ये बात ध्यान में रखी जाएगी। और, अ, जो उसका एट्थ पॉइंट है वो है कि एग्जीक्यूशन प्रोसीडिंग्स पर भी आपका RES JUDICATA लगता है। पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन में ये है कि भाई अगर फॉर्मर सूट आपका बोनाफाइड इन नेचर होगा तो and that it will not act as a shield in cases where public good is threatened और क्वेश्चन, और ये शील्ड की तरह वहाँ पर काम नहीं करेगी जहाँ पे पब्लिक लोगों के फ़ायदे को, अ, धमकाया जा रहा है या फिर उन्हें क्वेश्चन किया जा रहा है या उनको हानि पहुँची जाइए, पहुँचेगी। तो एक केस था rural litigation and entitlement Kendra and, uh, versus state of Uttar Pradesh. इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व किया था that the writ petition before them was not an inter party dispute and the controversy in it was whether mining was to be allowed और not. Thus it was a matter that decided the social safety and providing hazardous free environment and therefore res judicata could not be used as a shield. अब यहाँ पे जो, अ, जब एक केस आ, फाइनली डिसाइड हो गया तो अब माइनिंग जो है उसके ऊपर दोबारा केस कैसे ला सकते हैं, लेकिन नहीं, अगर, अ, इन्वायरमेंट को कोई भी हानि पहुँच रही है तो आप केस ला सकते हैं, वो आपके लिए RES JUDICATA का काम नहीं करेगा। ऐसे ये केस आया था Ramdas Nayak versus Union of India, उसमें कोर्ट ने कहा था by invoking res judicata it was high time for the court to end repetitive litigations coming under the garb of, कई बार क्या होता है लेकिन coming under the garb of public interest litigation, public interest की लिटिगेशन की आड़ में, पीआईएल की गार्ब में, आड़ में लोग क्या होता है झूठे लोगों को एक तरीके से प्रताड़ना देने की कोशिश करते हैं, uh, उनको एक तरीके से उनका, उनको, uh, उनके साथ उनको टॉर्चर करने की कोशिश करते हैं। तो इस तरीके से तो कोर्ट ने कहा है कि RES JUDICATA ऐसे केसेस पर अप्लाई होना चाहिए। Next application of res judicata, res judicata जो है वो आपकी सेम प्रोसीडिंग के सब्सिक्वेंट स्टेज पर भी अप्लाई होगी, ऐसा किसमें कहा गया है? Y B Patil versus Y L Patil के केस में कोर्ट ने ये कहा था कि भाई it becomes final and therefore would be binding upon the parties at any subsequent stages of the same proceeding. Co defendant पर भी ये जो डॉक्ट्रिन है ये अप्लाई होगी, ऐसा कहा गया था महबूब साहिब वर्सेस साइद, सैयद इस्माइल के केस में। ये केस को प्लेंटिफ्स पर भी लगेगी। In the case of Iftikhar Ahmad versus Syed Meharban Ali, court ने ये कहा था if the four conditions are satisfied res judicata will be applicable. पहला, there must be a conflict of interest between the co plaintiffs, necessary है to decide such conflicts in order to give relief to the plaintiff and the question between the plaintiff is to be finally decided. अब है कि RES JUDICATA कहाँ कहाँ पर अप्लाई नहीं होता, वो हेबियस कॉर्पस की पिटीशन में अप्लाई नहीं होता। ये कहा गया था Sunil Dutt versus Union of India के केस में, उसमें कहा गया था कि it was held that habeas corpus filed under fresh grounds and change circumstances will not be barred by a previous petition. Next, dismissal of writ petition in limine, इसका मतलब क्या है कि भाई विदाउट स्पीकिंग ऑर्डर्स, ऐसा बोला गया था पुजारी बाई वर्सेस मदन गोपाल के केस में। कहा गया था कि res judicata is not applicable when जब केस आपका डिसमिस कर दिया गया है विदाउट स्पीकिंग ऑर्डर्स और ऑन the grounds of laches और availability of alternate remedies. Next, इसमें कहा गया था कि जो कंक्लूसिवली राइट्स होते हैं, जो डायरेक्टली आपके आपके इशू होते हैं, उनको बार्ड किया जाता है RES JUDICATA में, यानी कि कोलेटरी और इंसिडेंटली को आप RES JUDICATA से बार्ड नहीं होंगे, ऐसा कहा गया था सैयद मोहम्मद वर्सेस मूसा उमर के केस में। और RES JUDICATA रेंट प्रोसीडिंग्स, अगर फेयर रेंट प्रोसीडिंग्स को फिक्स करना हो उसके केस में भी RES JUDICATA applicable नहीं होगा। इसमें अब कुछ फेमस केस लॉज हैं जो जैसे कि Dariya versus state of Uttar Pradesh, Devi Lal Modi versus sales tax officer, Avtar Singh versus Jagjit Singh, Mathura Prasad versus Dosa Bai N B N B G G boy, उसके बाद Ghulam Abbas versus state of UP और सुलोचना अम्मा वर्सेस नारायणा नायर 1994। ये केस लॉज आप गो थ्रू हो जाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और RES JUDICATA किस पे अप्लाई होता है, किस पे अप्लाई नहीं होता है, ये अगर आपने इसके कॉन्सेप्ट को समझ लिया, इसके इसका एक तरीके से आप पर्पस समझ जाएँगे तो आप आसानी से ये चीज़ डिस्टिंग्विश कर पाएँगे कि किस पे RES JUDICATA अप्लाई होगा और किस पर नहीं होगा। I hope RES JUDICATA और RES JUDICATA में जो तीन डॉक्ट्रीन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको आप ज़रूर पढ़िएगा।
I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। टारगेट फॉर IQ को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा and thank you for watching my video.